Hello everyone, welcome back to my channel Smartiee zone. तो इस वीडियो में बात करेंगे SSC CGL के tier 1 expected cut off के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि Tier 1 का आंसर किया चुका है और सारे कैंडिडेट को अपना रॉ स्कोर पता चल चुका होगा कि क्या उनका रॉ स्कोर आ रहा है। तो इस वीडियो में जानेंगे एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपकी क्या रहेगी। ऑल्सो बात करेंगे नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर बढ़ सकते हैं, किस शिफ्ट का एग्ज़ाम हार्ड आया था, ईजी आया था, सब कुछ आपको बताऊंगा, एक सेफ स्कोर बताऊंगा। अगर उतना स्कोर आपका आ रहा है तो बिल्कुल आप मेन एग्जामिनेशन की तैयारी कर सकते हो। तो सबसे पहले अगर हम कट ऑफ की बात करें, कुछ नंबर ऑफ फैक्टर पर आपका कट ऑफ डिपेंड करता है, जैसे कि एग्ज़ाम का लेवल क्या रहा, लगभग कितने कैंडिडेट अपेयर हुए एग्ज़ाम में। ऑल्सो यहाँ पर डिपेंड करता है नॉर्मलाइजेशन पे कि क्या आपका नॉर्मलाइजेशन में स्कोर बढ़ सकता है। तो देखो ऐसा होता है एसएससी में कि जो 120 बंदा कर रहा है स्कोर, ठीक है, एक एग्जांपल के तौर पर समझा रहा हूँ, जो बंदा 120 कर रहा है और जो बंदा 130 या 35 भी मान के चलो, 35 भी कर रहा है, तो दोनों ही बंदा एक ही कैटेगरी से अगर फॉर्म भरा है तो भी 120 वाला भी क्वालिफाई होगा अगर कट ऑफ 130 गई तो, और 135 वाला भी क्वालिफाई होगा अगर कट ऑफ 130 है तो। ये कैसे होता है? नॉर्मलाइजेशन की वजह से होता है, ठीक है। अगर ऐसे शिफ्ट में आपका एग्जाम है, मान लो आप दो कैंडिडेट हो, दोनों यूआर से बिलोंग करते हो, ठीक है, और कट ऑफ आपकी 130 जा रही है, एक बंदे ने स्कोर किया 135, एक बंदे ने स्कोर किया 120, तो दोनों ही बंदा क्वालिफाई कर सकता है। कैसे? अगर 120 वाला बंदा हार्ड शिफ्ट में एग्जाम देकर आया तो डेफिनेटली उसके नंबर बढ़ेंगे, हो सकता है 10 नंबर बढ़े, 15 नंबर बढ़े या 20 नंबर भी बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये एसएससी में होते रहता है। जैसे कि आपको पता होगा अभी तो फ़िलहाल कम हो रहा है, लेकिन पहले क्या होता था, पहले 20 से 25 नंबर बढ़ जाते थे, ठीक है। तो इस तरीके से भी यहाँ पर होता है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट फैक्टर पर अगर हम बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज़ के बारे में। देखो 7500 वैकेंसी है, ठीक है, अगर बढ़ के 10,000 भी हो जाती है, मान के चलते कि 10,000 हो जाती है तो कितना होगा? ज़्यादा से ज़्यादा 10 गुना कैंडिडेट क्वालिफाई कर रहे हैं तो 1 लाख कैंडिडेट जाएंगे, ठीक है। अभी 80,000 मान के चलो अगर 7500 है तो, ठीक है, और अगर मान लो कि 10,000 वैकेंसी हो जाती है तो 1 लाख कैंडिडेट ऐसे होंगे जो कि मेन एग्जामिनेशन के लिए जाएंगे, ठीक है। अगर वैकेंसी बढ़ती है तो, नहीं तो आप 7500 ही अगर मान के चलोगे तो लगभग आप मान के चलो कि 80,000 ऐसे कैंडिडेट होंगे जो कि आपके मेन एग्जामिनेशन के लिए क्वालिफाई करे जाएंगे। अब प्रीवियस ईयर की कटऑफ से बहुत सारे लोग कंपेयर करते हैं। देखो प्रीवियस ईयर में जो क्वालिफाई करना था Tier 1 काफ़ी ज़्यादा आसान था, क्योंकि वहाँ पर वैकेंसी देखिए तो 36,000 वैकेंसी थी और लगभग 3 लाख से ऊपर कैंडिडेट को टीयर 2 के लिए क्वालिफाई करा गया था, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो वैकेंसी काफ़ी कम है अगर प्रीवियस ईयर से कंपेयर करोगे तो, ठीक। तो प्रीवियस ईयर की कट ऑफ से बिल्कुल भी कंपेयर इसको हम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा कम है अगर हम कंपेयर करें लास्ट ईयर से तो। ये तो बात हो गई वैकेंसी के बारे में, कंपटीशन लेवल के बारे में। अब हम बात करते हैं एग्ज़ाम के लेवल के बारे में कि एग्ज़ाम का लेवल कैसा रहा। तो ओवरऑल जो लेवल रहा वो ईजी टू मॉडरेट हम बोल सकते हैं। देखो कुछ ऐसे शिफ्ट भी थे जहाँ पर पेपर मॉडरेट आया, ठीक है, और कुछ ऐसे शिफ्ट भी थे जहाँ पर पेपर ईजी आया। जैसे कि हम स्टार्टिंग के दिनों में देखें जब SSC का एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ था तो पेपर काफ़ी अच्छा आ रहा था, अच्छा मतलब इजी आ रहा था, ठीक है। और उसके बाद धीरे धीरे पेपर थोड़ा सा मॉडरेट भी हुआ। बहुत सारे ऐसे शिफ्ट है जहाँ पर पेपर का लेवल अच्छा था, मॉडरेट लेवल का था। जैसे कि आप देखो 27 तारीख वाली जो एग्ज़ाम हुई उसमें काफ़ी अच्छा एग्ज़ाम का लेवल था। और फिर 24 तारीख को जो एग्ज़ाम हुआ फर्स्ट शिफ्ट, उसमें भी लेवल अच्छा था। 25 तारीख को फोर्थ शिफ्ट, उसमें भी लेवल अच्छा था। तो कुछ ऐसे शिफ्ट थे जिसमें कि लेवल एग्ज़ाम का अच्छा था, कैंडिडेट के अटेम्प्ट लो आए, जैसे कि मैथ का क्वेश्चन कैलकुलेटिव आया, रीजनिंग थोड़ा सा यहाँ पर लेंदी आया, टाइम टेकन आया, जिसके वजह से काफ़ी सारे कैंडिडेट रीजनिंग में 18 से 15 नंबर ही अटेम्प्ट कर पाए, ठीक है। बाकी जैसे इंग्लिश है, इंग्लिश वगैरह काफ़ी ईजी आया। इंग्लिश का जो पेपर का लेवल था वो बिल्कुल स्टेबल था और कुछ कुछ शिफ्ट में भी हार्ड आया था, लेकिन ऐसा हम देखें तो बिल्कुल स्टेबल ही चल रहा था इंग्लिश की अगर हम बात करें तो। तो यहाँ पर की जो कट ऑफ आती है ओवरऑल आती है, ऐसा तो कोई है नहीं कि सेक्शन वाइज कट ऑफ आएगा, ठीक है। तो ओवरऑल जो आपका कट ऑफ होगा, जो लेवल होगा, उस पर ही डिपेंड करेगा। तो कुछ ऐसे शिफ्ट है जहाँ पर पेपर मॉडरेट आया, जहाँ पर नंबर बढ़ने के चांसेस है, ठीक है। नॉर्मलाइजेशन में आपकी हमेशा नंबर बढ़ते हैं। अगर हम बात कर लें जो चौबीस तारीख को एग्ज़ाम दिए हैं या सत्ताईस तारीख को फर्स्ट शिफ्ट हो, चौबीस तारीख को फर्स्ट शिफ्ट हो या पच्चीस तारीख की फोर्थ शिफ्ट हो, वो सारे शिफ्ट क्या है, हार्डेस्ट शिफ्ट में आते हैं। तो वहाँ पर क्या है, वहाँ पर जो लेवल ऑफ एग्जाम था अच्छा था, तो आपके नंबर वहाँ पर पंद्रह नंबर मान के चलो बढ़ सकते हैं, दस से पंद्रह नंबर तो मिनिमम बढ़ेंगे, इससे भी ज़्यादा बढ़ने के चांसेस है, ठीक है। तो अगर आप ऐसे शिफ्ट से बिलोंग करते हो जहाँ पर पेपर मॉडरेट आया था तो वहाँ पर आपके नंबर बढ़ सकते हैं। जो मैं कटअप बता रहा हूँ उससे आप दस नंबर प्लस माइनस करके चल सकते हो। अगर आपका यहाँ पर हार्डेस्ट शिफ्ट है तो आप मान के चल सकते हो कि पाँच छः नंबर यहाँ से बढ़ सकता है, दस नंबर भी बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये तो बात हो गई अटेम्प्ट की, ये तो बात हो गई लेवल के बारे में। अब अटेम्प्ट के बारे में बात करते हैं कि कैंडिडेट के एवरेज अटेम्प्ट क्या आ रहे हैं, ठीक है। अगर एक मॉडरेट शिफ्ट की बात करें, अब ईजी टू मॉडरेट कहने का मतलब ये नहीं कि एग्ज़ाम ईजी आ रहा है या मॉडरेट आ रहा है। जो आपके एग्ज़ाम हुए, जैसे कि उनचालीस शिफ्टों में एग्ज़ाम है, उनसे कंपेयर करें तो जो मॉडरेट लेवल का शिफ्ट रहा, अगर उसके बारे में हम बात कर लें तो वहाँ पर जो भी कैंडिडेट, अगर हम बात करें अटेम्प्ट की या बात करें रॉ स्कोर जो अब आया है, तो कैंडिडेट का यही कहना है कि सर मेरे 128 से लेकर 135 के बीच में बन रहा है, ठीक है, इसी के आसपास उनके स्कोर बन रहे हैं। अगर हम यूआर की बात कर लें, ओबीसी भी इसमें आ जाती है, ये यहाँ पर सेफ स्कोर हो सकता है उन कैंडिडेट के लिए जो कि एक मॉडरेट शिफ्ट में एग्जाम दे कर आए। मतलब जो कंपेयर करें अगर फर्स्ट शिफ्ट सेकेंड शिफ्ट जो ईजीएस्ट शिफ्ट आया उससे, अगर आपका मॉडरेट लेवल का है तो ठीक है, अगर आपका हार्ड लेवल का है तो अगर आपने 120 भी करा है तो भी आपके चांसेस है कि आप आगे तक जा सकते हो, रॉ स्कोर अगर आपके 120 भी है फिर भी। तो अगर हम एक सेफ स्कोर की बात करें कि आपका सेफ स्कोर क्या रहेगा, तो मान के चलते हैं कि एक पेपर मॉडरेट लेवल का चल रहा है, जो आपका उनचालीस शिफ्ट हुआ उसमें, ठीक है, कि जो आपका फर्स्ट शिफ्ट हुआ उसे कंपेयर करें, जो ईजीएस्ट शिफ्ट है या हार्डेस्ट शिफ्ट है उसके बीच का जो शिफ्ट था अगर उसको लेकर चलें तो कैंडिडेट का लगभग यही कहना है कि सर अगर एक सौ तीस प्लस है तो क्वालिफाई होने के चांसेस, क्योंकि एवरेज जो स्कोर रहा वो आपका 130 से 135 के बीच ही बन रहा है। यूआर की हम बात कर लें, जो एवरेज स्कोर बन रहा है वो 130 से 135 बन रहा है, ठीक है।
130 से 135 के बीच आपके यूआर के स्कोर बन रहे हैं। अगर हम आगे बात कर लें जो आपके एवरेज स्कोर, अगर हम बात करें मॉडरेट शिफ्ट की ओबीसी के बारे में, तो जो कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करते हैं वो 128 से लेकर अगर 134 या 133 के बीच भी स्कोर कर रहे हैं तो बिल्कुल उनके चांसेस है कि वो आगे तक जा सकते हैं, ठीक है। अगर एस सी एस टी की बात करें, एस सी की बात कर लेते हैं सबसे पहले। एस सी का जो कट ऑफ है, रॉ स्कोर की बात कर रहा हूँ, कट ऑफ की बात नहीं कर रहा। अगर रॉ स्कोर आपके इतने हैं तो आप आगे की तैयारी कर सकते हो। 126 प्लस अगर आपने करा है तो बिल्कुल आप आगे की तैयारी करो। एस टी की बात करते हैं, एस टी में जो कैंडिडेट 120 के आसपास कर रहे हैं, 120 प्लस कर रहे हैं, तो उनके चांसेस हैं कि वो मेन एग्जामिनेशन के लिए जा सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर कैटेगरीज वाइज मैंने आपको बता दिया है कि आपका जो रॉ स्कोर है, सेफ स्कोर ये रहने वाला है। अगर आपके भी एग्ज़ाम के लेवल मॉडरेट रहा, ठीक है, तो इस टाइप के अगर एग्ज़ाम के लेवल आपके रहे हैं तो बिल्कुल आपका जो ये रॉ स्कोर है वो सेफ स्कोर है। अब बाकी यहाँ से जो ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके हार्डेस्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ, अगर हम कंपेयर करें ईजी से तो, तो उनके नंबर बढ़ सकते हैं। तो उनके अगर 5-10 नंबर कम भी है फिर भी उनको मेन एग्जामिनेशन की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि 5-10 नंबर बढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर नॉर्मलाइजेशन होगा, जैसे कि आपको पता है कि एसएससी में हमेशा नॉर्मलाइजेशन होता है, तो नॉर्मलाइजेशन में उनके नंबर बिल्कुल बढ़ने के चांसेस हैं। अब नॉर्मलाइजेशन कैसे होता है आपको पता होगा, हर एक शिफ्ट का एवरेज स्कोर निकाला जाता है, कंपेयर किया जाता है, जहाँ पर एवरेज स्कोर ज़्यादा आता है उस शिफ्ट को ईजीएस्ट शिफ्ट माना जाता है, और जिस शिफ्ट का एवरेज स्कोर लो आता है उस शिफ्ट को हार्डेस्ट शिफ्ट माना जाता है, ठीक है। अभी तक हम देखें सबसे ज़्यादा हार्डेस्ट शिफ्ट जो रहा है वो 27 तारीख को एग्ज़ाम हुआ था वो था, 24 तारीख को फर्स्ट शिफ्ट जो हुआ था वो भी हार्ड था, 25 तारीख को जो फोर्थ शिफ्ट हुआ वो भी हार्ड था, और भी ऐसे बहुत सारे शिफ्ट थे जो हार्ड थे। तो लगभग 5 से 6 ऐसे शिफ्ट थे जहाँ पर पेपर का लेवल काफ़ी ज़्यादा अच्छा आया और कैंडिडेट के अटैम्प्ट जो थे वो लो आए थे, ठीक है। तो ये कुछ analysis है, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करना, और चैनल पर अगर पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.